Hi everyone, welcome और welcome back. तो जैसे कि आप लोगों को पता है, अगर नहीं भी पता है तो मैं बता देती हूँ कि हम class twelfth H S C commerce maths two का chapter number two insurance and annuity कर रहे हैं। आज हमारा लेक्चर नंबर थ्री है जिसमें हम लोग एक्सरसाइज टू पॉइंट वन के जो क्वेश्चंस है कुछ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। और ये जो क्वेश्चंस है वो बहुत ही भारी क्वेश्चंस है, मतलब कि हर क्वेश्चन में कुछ अलग अलग आपको कॉन्सेप्ट सीखने मिलने वाला है। ओके, तो चलो स्टार्ट करते हैं। लेकिन अगर आप इस चैनल पे नए हो तो मैं पहले आपको एक एडवाइस देना चाहती हूँ कि प्लीज आप लोग लेक्चर नंबर वन और लेक्चर नंबर टू जरूर देख लेना, स्पेशली जो हमारा लेक्चर नंबर वन है वो, क्योंकि उसमें हमने कॉन्सेप्ट किया था, तो कॉन्सेप्ट का पता होना बहुत जरूरी है, वरना आप लोग क्या करोगे, डायरेक्ट एक्सरसाइज सॉल्व करते हो और फिर आपको बहुत सारे डाउट आते हैं और फिर आप ऐसा समझते हो कि अरे मिस को पढ़ाना नहीं आता है या मिस को अच्छे से पढ़ाना नहीं आता है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। एक्चुअली में कॉन्सेप्ट आपका अगर क्लियर है तो आपको एक्सरसाइज सॉल्व करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो कॉन्सेप्ट को बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस देनी चाहिए, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करें। ओके, तो मैंने आपको ऑलरेडी बताया हुआ है ये सब कि जो हमारा एक्सरसाइज टू पॉइंट वन है इसमें आप लोगों को पता ही है कि हम लोग क्या करते हैं, है ना। एक प्रॉपर्टी वैल्यू होता है, ये ऑर्डर याद हो गया होगा I think अभी तो आपको। प्रॉपर्टी वैल्यू होता है, फिर पॉलिसी वैल्यू होता है, फिर प्रीमियम होता है, फिर एजेंट का कमीशन आता है, उसके बाद लॉस होता है और फिर लास्ट में क्लेम होता है, ठीक है। तो ये हम ऑलरेडी सब देख चुके हैं, तो यही फॉर्मूला यहाँ पर भी यूज होने वाले हैं, थोड़े बहुत एक्स्ट्रा यूज हो गए वो देखते हैं हम लोग। लेकिन उसके पहले अगर आपने अगर आपने WhatsApp Channel ज्वाइन नहीं किया है तो जल्दी से WhatsApp Channel ज्वाइन कर लो बच्चा पार्टी, क्योंकि बहुत ही जल्द, ओहो सॉरी आप लोग बच्चे नहीं हो, सॉरी सॉरी सॉरी, हाँ, तो बहुत ही जल्द मैं वहां पे आपको hand written notes hand written notes या जो भी मैं आपके लिए नोट्स प्रिपेयर कर रही हूँ वो बहुत ही जल्द आपको देने वाली हूँ, ठीक है। तो जल्दी से आप लोग ज्वाइन कर लेना और मुझे ना कमेंट सेक्शन में बताना कि क्या आपको chapter wise previous years question papers arrange करके चाहिए क्या। आप लोगों को शायद पता होगा कि मैं टेंथ स्टैंडर्ड जो है उनको मैंने chapter wise previous years question papers arrange करके दिए हैं या मैं देती हूँ, तो वैसा अगर आपके लिए भी करना है तो कॉमेंट में बताना मुझे, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं with our question number six. Question number six देखो क्या दिया है यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर सिक्स बोला है a cargo of rice was insured at zero point six two five percent to cover eighty percent of its value. The premium paid was rupees five thousand two hundred and fifty. If the price of the rice is rupees twenty one per kg, find the quantity of rice in kg in the cargo. यानी कि यहाँ पे देखो ये क्वेश्चन अलग है भाई, ये क्वेश्चन बहुत अलग है, आप लोगों को इसको समझना पड़ेगा। पहले तो क्या दिया देखो, a cargo of rice, cargo का मतलब पता ही होगा, कार्गो मतलब कि कार्गो मतलब बल्क में, बल्क में राइस है, आपको पता है ये गोनियां होती है राइस की, ठीक है। इसको पूरे को बोलेंगे हम लोग कार्गो ऑफ राइस, ठीक है। तो ये कार्गो ऑफ राइस जो है उसको इंश्योर्ड किया गया at zero point six two five percent, zero point six two five percent to cover its eighty percent of its value. अब मुझे बताओ कि ये क्या है और ये क्या है, क्योंकि यहाँ पे हम लोग थोड़ा कंफ्यूज हो रहे हैं। पर यहाँ पे देखो मैं बताती हूँ कि eighty percent of its value को क्या किया गया है, इंश्योर्ड किया गया है। मतलब ये अस्सी परसेंट क्या है, ये अस्सी परसेंट जो है हमारा रेट ऑफ पॉलिसी है, कि मतलब जितना भी इस कार्गो की वैल्यू है, जितनी भी इस कार्गो की टोटल प्रॉपर्टी वैल्यू है, उसका अस्सी परसेंट जो है वो इंश्योर किया गया है। ठीक है, तो मतलब ये समझ में आ गया कि ये अस्सी परसेंट जो है वो हमारा रेट ऑफ पॉलिसी है, ये हमारा पॉलिसी का रेट है, इतना परसेंटेज जो है वो इंश्योर्ड हो गया है। तो भाई ये क्या है फिर, ये है हमारा रेट ऑफ प्रीमियम, क्योंकि प्रीमियम भी पे करने को होता है ना, कि हम ऐसा बोलते हैं ना हमारे इंश्योरेंस कंपनी को कि भाई देखो मैं आपको टाइम टू टाइम प्रीमियम दूंगा, आप मेरे प्रॉपर्टी को इंश्योर्ड करके रखो, ठीक है, यानी कि सिक्योर करके रखो। तो यहाँ पे अभी आपको फिर से एक बार, दो बार, तीन बार पढ़ना पड़ेगा। तो यहाँ पे देखो क्या दिया है, a cargo of rice was insured at zero point six two five percent to cover eighty percent of its value. तो यानी कि ये हमारा रेट ऑफ प्रीमियम है और ये हमारा रेट ऑफ पॉलिसी है। समझ में आया? आगे क्या बोला है, the premium paid was rupees five thousand two hundred and fifty. यानी कि ये देखो ये रेट ऑफ प्रीमियम है जो परसेंटेज में है, और ये जो प्रीमियम जो पे करने को आ रहा है वो इतना आ रहा है, मतलब ये हमारा प्रीमियम है। ये तो बहुत सिंपल है, ये प्रीमियम है। अब हमको क्या बोला है कि अगर जो एक किलो राइस का जो प्राइस है वो क्या है, इक्कीस केजी। देखो यहाँ पे क्या दिया है, if the price of rice is rupees twenty one per K G, एक किलो का जो प्राइस है राइस का वो है इक्कीस रुपीज। इसका मतलब हमको क्या फाइंड करना है, if the price if the price of the rice, आगे देखो क्या दिया है, if the price of the rice is rupees twenty one per K G, find the quantity of rice in the cargo. इसका मतलब क्या दिया है कि एक किलो का एक किलो का जो राइस का प्राइस है वो कितना है, रुपीज ट्वेंटी वन। मतलब एक किलो जो चावल है वो कितने के है, वो है ट्वेंटी वन रुपीज के। तो हमको क्या फाइंड करना है कि ये जो पूरा कार्गो है, ये जो कार्गो है इसमें कितने किलो के टोटल राइस है, what is the quantity of rice in the cargo. मतलब ये पूरा जो कार्गो है इसमें कितने क्वांटिटी के राइस है वो हमको फाइंड करने हैं। ठीक है, तो यहाँ पे देखो बहुत ही सिंपल है इसका फॉर्मूला। इसका फॉर्मूला देखो, quantity of rice in the cargo, मतलब कि अगर हमको ये फाइंड करना है, मैंने ऊपर फॉर्मूला लिख के रखा है, अगर आपको ये पता करना है कि जो हमारा ये कार्गो है उसमें कितने किलो के राइस है, ठीक है, टोटल क्वांटिटी जो है राइस की वो कितनी है, तो that is equal to, इसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, the total price of rice, मतलब कि ये जो पूरे पूरे जो राइस है इनका टोटल प्राइस क्या होगा, ठीक है, इनका टोटल प्राइस क्या होगा upon price of rice per K G, and price of rice per K G हमारे पास है that is twenty one rupees, ये हमारे पास है।
बस हमको क्या फाइंड करना है, total price of the rice, मतलब ये जो पूरा राइस है ना, ये जो जितने भी किलो के राइस है इनका पूरा प्राइस फाइंड करना है, और इसको हम लोग बोलते हैं प्रॉपर्टी वैल्यू। तो बेसिकली हमको प्रॉपर्टी वैल्यू, ये जो कार्गो का प्रॉपर्टी वैल्यू है ना, वो हमको फाइंड करना है। अब आप बोलोगे मिस ये फॉर्मूला कैसे आया, हमको समझाओ। देखो मैं एक बात बताती हूँ, अभी एक एक एक, एक छोटा सा एग्जाम्पल देखना। अगर मान लो कि मेरे पास कार्गो ऑफ राइस है, मतलब मेरे पास है ना बहुत सारे राइस है, और वो जो पूरे राइस है ना उनका जो प्राइस है ना, वो प्राइस कितना है पता है, पांच हजार। ठीक है, ये जो पूरे कार्गो ऑफ राइस है ना, इसका जो टोटल प्राइस है यानी कि जो प्रॉपर्टी वैल्यू है वो क्या है, पांच हजार है। और और यहाँ पे यहाँ पे जो एक किलो एक किलो राइस की जो कीमत है वो मेरे हिसाब से मैं ले रही हूँ कि एक किलो वन किलो राइस की जो कीमत है वो क्या है, सपोज करो पचास रुपए। ठीक है, मेरे पास थोड़े ब्रांडेड राइस है। ठीक है, तो आपको बताना है आपको बताना है कि इस कार्गो में इस कार्गो में कितने के जी ऑफ राइस है। ओके, इस कार्गो में कितने के जी ऑफ राइस है वो मुझे बताओ। तो हम क्या करेंगे, टोटल जो प्रॉपर्टी वैल्यू है इस कार्गो की that is five thousand upon divide क्या करेंगे, price of rice price of rice of one K G वो कितना है फिफ्टी। तो दोनों को डिवाइड करो, तो डिवाइड करने से क्या पता चलेगा, डिवाइड करने से हम लोग को पता चलेगा आंसर आया हंड्रेड, मतलब मेरे पास सौ किलो के राइस है, मतलब इस कार्गो के अंदर सौ के जी राइस है। क्योंकि देखो इस कार्गो के अंदर सौ के जी राइस है और वन के जी राइस की कीमत है पचास रुपए, तो यहाँ पे सौ के जी राइस की कीमत क्या हो जाएगी, that is hundred into fifty, that is total property value कितना आया, फाइव थाउजेंड आया कि नहीं आया। ऐसे तो ऐसे हमारा ये फॉर्मूला डेवलप हुआ है। क्या डेवलप हुआ है, क्या फॉर्मूला है कि आपको अगर पता करना है कि इस कार्गो के अंदर कितने किलो ऑफ राइस है, कितने किलो ऑफ राइस है, तो उसके लिए क्या करो कि टोटल प्राइस जो है इस पूरे कार्गो का, टोटल प्राइस ऑफ राइस, या आप लिखो टोटल प्राइस ऑफ कार्गो, पूरा property value of this cargo upon price of rice of one K G. ठीक है, तो मतलब हमको प्रॉपर्टी वैल्यू निकालनी है इस कार्गो की। तो चलो हम लोग वो लेट लेंगे एक्स, क्योंकि वो नहीं है हमारे पास। ठीक है, तो यहाँ पे हम लोग लेट ले लेते हैं, let the, समझ में आया ना, ये फॉर्मूला है ना, हम लोग जो फॉर्मूला की लिस्ट लिख रहे हैं ना, उस फॉर्मूला में आप ये वाला फॉर्मूला भी एड अप कर सकते हो अगर आपकी इच्छा हो तो। ठीक है, तो यहाँ पे क्या है, let the let the property value of the cargo, let the property value of cargo, ये जो कार्गो ऑफ राइस है ना, इसकी पूरी प्रॉपर्टी वैल्यू जो है that is equal to ले लेते हैं रुपीज एक्स। तो देयरफॉर प्रॉपर्टी वैल्यू के बाद क्या आता है, वेरी गुड, पॉलिसी वैल्यू आता है। तो पॉलिसी वैल्यू क्या होगा, कितने का पॉलिसी निकाला है, eighty percent of its value, मतलब जो टोटल वैल्यू है उसका अस्सी परसेंट जो है वो इंश्योर किया गया है। तो eighty percent of its value, value eighty percent of property value, तो प्रॉपर्टी वैल्यू है एक्स, तो यहाँ पे ये जीरो ये जीरो गया, यानी कि यहाँ पे क्या बचा, यहाँ पे बचा eight upon ten, eight upon ten x rupees. आप इसको और भी कट कर सकते हो, ये टू के टेबल में जाएगा, टू फोर या टू फाइव, वो आपकी इच्छा करनी है तो करो। उसके बाद आते हैं प्रीमियम। तो प्रीमियम का फॉर्मूला क्या है, देखो हमको है ना, अगर आपको ये पता करना है कि इस कार्गो के अंदर कितने आ, ये जो कार्गो है इसमें कितने क्वांटिटी ऑफ राइस है इन केजी, तो फॉर्मूला तो मैंने आपको बता दिया है, बस हमको क्या चाहिए, एक्स चाहिए, प्रॉपर्टी वैल्यू चाहिए, मतलब ये चाहिए। तो वो निकालेंगे कैसे, वो प्रीमियम से निकलेगा, क्योंकि देखो प्रीमियम अगर परसेंटेज में भी दिया है और रुपीज वाला भी प्रीमियम दिया है, अगर दोनों प्रीमियम दिया है मतलब कि कुछ तो लोचा है भाई। मतलब यहाँ से हम लोग को देखो अभी प्रीमियम के फॉर्मूला से ही हमको एक्स की वैल्यू मिलेगी। तो प्रीमियम का फॉर्मूला क्या होता है, प्रीमियम जो है वो कैलकुलेट होता है पॉलिसी वैल्यू के ऊपर। तो प्रीमियम का फॉर्मूला होता है that is equal to rate of premium. देखो ये रेट ऑफ प्रीमियम है, that is zero point six two five percent of policy value, और पॉलिसी वैल्यू क्या है हमारे पास ये, that is eight upon ten x. समझ में आ गया? तो अब अब यहाँ पे हो गया, प्रीमियम का फॉर्मूला पता है ना, हाँ वेरी गुड। अब देखो हमारे पास प्रीमियम दिया है ऊपर, प्रीमियम क्या है five thousand two hundred and fifty, तो यहाँ पे आएगा five thousand two hundred and fifty is equal to, इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो इसको हम लोग सॉल्व करते हैं, मल्टीप्लाई साइन है तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं, zero point six two five into क्या करेंगे हम लोग एट करेंगे, तो यहाँ पे एट फाइव ज़ा forty, very good, eight to ज़ा sixteen seventeen eighteen nineteen twenty, very good, six eight ज़ा forty eight forty nine fifty, okay, और यहाँ पे आ जाएगा फाइव। ओहो क्या बात है, और यहाँ पे तीन जीरो, तो यहाँ पे तीन जीरो मतलब सॉरी तीन डिजिट के पहले पॉइंट लगाना है, तो यहाँ पे तो five rupees, oh my god अच्छा आंसर आया। इन दोनों को मल्टीप्लाई किया तो हमको मिला फाइव, ठीक है फाइव, और अपॉन में क्या हो जाएगा, अपॉन में हजार हो जाएगा क्योंकि ये दोनों भी मल्टीप्लाई हो जाएंगे ना, एंड that is x. तो हमको एक्स की वैल्यू निकालनी है तो इन दोनों को उधर लेके जाओ, तो five two five zero into thousand ऊपर चला गया और नीचे हमारा फाइव आ गया, and that is equal to x. तो यहाँ पे फाइव के टेबल में इसको कट करेंगे, फाइव वन ज़ा फाइव, तो यहाँ पे हो जाएगा फाइव वन ज़ा फाइव। अभी फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव मत लिखना, रॉन्ग हो जाएगा, पहले लिखना फाइव जीरो ज़ा जीरो, क्योंकि आप दो नंबर साथ में नहीं ले सकते, आप सिर्फ टू को देखोगे, क्या टू जाता है फाइव के टेबल में, नहीं, तो फाइव जीरो ज़ा जीरो और फिर लेके फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव एंड फाइव zero ज़ा जीरो। आपको अभी समझ में नहीं आया ये मैंने क्या किया, तो देखो अगर मान लो कि five thousand two hundred and fifty ऐसे होता और फाइव इधर होता, अब डिवाइड करो तो कैसे लिखते, फाइव वन ज़ा फाइव, ठीक है, फिर जीरो। अब आपको डिवीजन के रूल पता होने चाहिए कि एक टाइम पे एक नंबर ही नीचे आता है, दो नंबर को नीचे नहीं ले सकते हो, तो टू जाता है फाइव के टेबल में, नहीं, फाइव जीरो ज़ा जीरो, तो फिर यहाँ पे टू और नीचे आएगा अब फाइव, तो फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, ठीक है, उसके बाद आएगा जीरो नीचे, तो फाइव जीरो ज़ा जीरो, ऐसे किया है, समझ में आ गया? हाँ, तो फिर यहाँ पे ये हो जाएगा one thousand and fifty into thousand into thousand करेंगे तो वन थाउजेंड एंड फिफ्टी, और यहाँ पे ये तीन जीरो जो है वो उसको मैं अटैच कर दूंगी, is equal to x. Oh my god, यानी कि ये जो पूरा कार्गो है इसकी जो प्रॉपर्टी वैल्यू है वो देखो क्या है, unit ten hundred thousand ten thousand lakh ten lakh, यानी कि ten lakh fifty thousand rupees is the value of the cargo, ठीक है। तो हमको क्या मिल गया, वैल्यू ऑफ कार्गो, कार्गो की जो कीमत है वो हमको मिल गई है कि ये जो कार्गो है पूरा कार्गो ऑफ राइस, इसकी वैल्यू जो है वो है ten lakh and fifty thousand rupees, ठीक है। नाउ अभी हमको क्या फाइंड करना है, हमको फाइंड करना है कि इस कार्गो में कितने क्वांटिटी ऑफ राइस है इन केजी, मतलब कितने किलो ऑफ राइस है वो बताना है, किलो में बताना है कि कितने किलो ऑफ राइस है इसके अंदर।
हजार किलो, पाँच सौ किलो, कितने हैं, पाँच हजार कितने हैं वो बताओ। तो ये फॉर्मूला मैं अभी फिर से दोबारा ना लिख के मैं यहाँ पे लिख देती हूँ। तो quantity of rice in the cargo and वो भी इन केजी, तो that is equal to total price of the rice नहीं लिख के हम लोग ऐसे लिख देंगे, ऊपर चेंज कर देती हूँ मैं यहाँ पे, हम यहाँ पे लिख देंगे that is equal to value of cargo, जो कार्गो की पूरी कीमत होगी उसको हम लोग डिवाइड कर देंगे price of rice in one K G of one K G. तो ये कितना आ गया था, ये आ गया था दस लाख पचास हजार, ठीक है, अपॉन ट्वेंटी वन ना, क्योंकि पर केजी राइस का प्राइस क्या है ट्वेंटी वन, वो दिया हुआ है। तो अभी इन दोनों को डिवाइड कर दो, हो गया। तो देखो ट्वेंटी वन वन जा ट्वेंटी वन फाइव जा होता है एक सौ पाँच, एक दो तीन चार, तो एक दो तीन चार यानी कि पचास हजार किलो। ओ my God. तो ये जो कार्गो है ना, इसमें कितने राइस है, इसमें है पचास हजार किलो राइस। ओके, मतलब कि पचास हजार किलो राइस, एक किलो की कीमत देखो अभी आप लोग को देखो मैं बताती हूँ, एक किलो जो है उसकी कीमत है रुपीज ट्वेंटी वन, तो यानी कि पचास हजार पचास हजार किलो की कीमत कितनी होगी, तो पचास हजार इंटू ट्वेंटी वन करो तो आपको देखो ये मिलेगा, that is दस लाख पचास हजार मिलेगा, और मिलना ही चाहिए, या चार जीरो एक दो तीन चार and twenty one into five क्या होगा एक सौ पाँच, ठीक है। तो इसलिए देखो ऐसा आंसर आया, ठीक है। ये तो मैंने टाइम पास किया है, टाइम पास किया है मतलब थोड़ा ऐसे ही, तो समझ में आ गया क्या दिया था। थोड़ा सा अजीब क्वेश्चन है बट आपको समझना तो पड़ेगा, ठीक है। तो गहराई में मैं जो शब्द यूज कर रही हूँ ना वो थोड़ा गहराई में, यानी कि अच्छे से सुनना, क्यों क्या quantity of rice in cargo, ऐसा वैल्यू ऑफ the rice या वैल्यू ऑफ the cargo, मैं बहुत ही क्वांटिटी मतलब क्वांटिटी मतलब कि, और क्वांटिटी जो है वो किलो में फाइंड करना था, कितने किलो ऑफ राइस है इस कार्गो के अंदर, तो कितने मिले, पचास हजार किलो के राइस मिले, ठीक है, समझ में आ गया। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, seventh one, very important question. देखो मैंने यहाँ पे I am P लिख के रखा है, तो यहाँ पे देखो क्या दिया, ध्यान से देखना। अच्छा और एक बात, यहाँ पे किसी किसी बुक में यहाँ पे है ना सिक्स थाउजेंड आर्टिकल लिखा हो सकता है, सिक्स थाउजेंड नहीं है एक्चुअली में, वो सिक्सटी थाउजेंड आर्टिकल है, तो एक जीरो लगा देना। आप देख लो, आपकी बुक को चेक कर लो, अगर सही लिखा है तो वेरी गुड, नहीं लिखा है तो करेक्शन कर लेना। क्या दिया है सेवेंथ वन में, sixty thousand articles costing rupees two hundred per दर्जन were insured against fire for rupees two lakh forty thousand. If twenty percent of the article were burnt and seven thousand two hundred of the remaining article were damaged to the extent of eighty percent of their value, find the amount that can be claimed under the policy. वैसे देखने से तो समझ में आ गया है कि हाँ भाई क्लेम निकालना है। अब मुझे बताओ क्लेम का फॉर्मूला। क्लेम का फॉर्मूला आपको पता ही है कि क्लेम में क्या क्या लगता है। क्लेम का फॉर्मूला होता है पॉलिसी वैल्यू, पॉलिसी वैल्यू जो कि दिया है। एक बात बता देती हूँ, खुशखबरी है, यहाँ पे देखो, यहाँ पे बोला है कि साठ हजार आर्टिकल्स थे, ठीक है। साठ हजार रुपीज नहीं है भाई, ये रुपीज नहीं है, देखो ध्यान से सुनो, नहीं तो आपको लगेगा ओ my God यही है हमारी property value, sixty thousand rupees के आर्टिकल है। नहीं, अच्छे से पढ़ो, साठ हजार आर्टिकल्स है, ठीक है, साठ हजार कोई आर्टिकल्स है और उनकी जो कॉस्टिंग है वो क्या है, रुपीज टू हंड्रेड पर दर्जन, यानी कि पर दर्ज दर्जन में कितना होता है भाई, बारह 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 पीसेस होते हैं ना, एक दर्जन में कितने होते हैं, बारह पीसेस होते हैं। तो इसका मतलब बारह आर्टिकल, बारह आर्टिकल जो है पर दर्जन मतलब बारह आर्टिकल, तो बारह आर्टिकल की जो कीमत है वो क्या है, रुपीज टू हंड्रेड, ठीक है। देखो टोटल कितने आर्टिकल है, टोटल है साठ हजार आर्टिकल और कॉस्ट है ना कुछ दर्जन में दिया है यहाँ पे, ये भी ध्यान देना। तो पर दर्जन यानी कि बारह आर्टिकल की जो कॉस्ट है वो है टू हंड्रेड रुपीज। तो हमको क्या फाइंड करना पड़ेगा कि ये जो सिक्सटी थाउजेंड जो आर्टिकल है उनकी कीमत क्या होगी, वो तो अभी तक नहीं दी है यहाँ पे, वही हमारा प्रॉपर्टी वैल्यू होगा और वो हम फाइंड करेंगे, don't worry, ठीक है। तो इतना समझ में आ गया। फिर क्या बोला कि ये जो सिक्सटी थाउजेंड आर्टिकल है उनका इंश्योरेंस निकाला गया against the fire, fire insurance निकाला गया और कितने का इंश्योरेंस निकाला गया, टू लाख फोर्टी थाउजेंड का। अरे वाह, ये अच्छा है, यहाँ पे ये पॉलिसी वैल्यू है, पॉलिसी वैल्यू दे दिया है। फिर यहाँ पे बोला है, यहाँ पे आ, अभी देखो क्लेम का फॉर्मूला क्या होता है, policy value upon property value into loss. तो हमारे पास सबसे अच्छी बात क्या है, पॉलिसी वैल्यू है, प्रॉपर्टी वैल्यू हमको यहाँ से निकालना पड़ेगा, ठीक है। और लॉस, अब देखते हैं लॉस की बात। लॉस क्या दिया है कि twenty percent of the article were burnt, मतलब बीस, मतलब मान लो फायर हुई, आग लग गई, बीस परसेंट के आर्टिकल तो कंप्लीटली जल के राख हो गए, तो ये एक लॉस हो गया। फिर यहाँ पे नेक्स्ट लॉस क्या बोला है कि seven thousand two hundred of the remaining article, मतलब कि जो रिमेनिंग आर्टिकल थे ट्वेंटी परसेंट के तो कंप्लीटली जल के राख हो गए, ठीक है। तो अभी seven thousand two hundred of the remaining article जो है वो क्या हो गए, were damage to the extent of eighty percent of their value, मतलब कि सात हजार दो सात हजार दो सौ आर्टिकल जो है उन्होंने अपनी वैल्यू जो है वो अस्सी परसेंट से क्या कर दी है, लो कर दी है, कम कर दी है। तो ये दूसरे टाइप का लॉस हो गया। अब हमको फाइंड करना है कि कितना क्लेम किया जा सकता है इस पॉलिसी के अंदर। चलो स्टार्ट करते हैं, दो मिनट का काम है, थोड़ा सा ध्यान देना। मैं पहले इसके प्रॉपर्टी वैल्यू आपको समझाती हूँ, देखो ध्यान से देखना। तो हमारे पास टोटल आर्टिकल कितने हैं, टोटल आर्टिकल जो है वो है सिक्सटी थाउजेंड, और जो प्राइसिंग दी है ना आर्टिकल की वो दर्जन के हिसाब से दी है, तो मतलब पर दर्जन, यानी कि पर दर्जन मतलब बारह है ना, बारह, तो बारह आर्टिकल जो है, बारह आर्टिकल जो है उनका जो प्राइस है वो क्या है, रुपीज टू हंड्रेड, ठीक है। तो बारह आर्टिकल का जो प्राइस है वो क्या है, रुपीज टू हंड्रेड, मतलब रुपीज टू हंड्रेड पर दर्जन।
तो प्राइस ऑफ the article जो है ना वो दर्जन के हिसाब से दिया है, तो हम यहाँ पे बोलेंगे कि प्राइस ऑफ आर्टिकल जो है वो क्या है, that is equal to rupees two hundred per दर्जन। तो अभी हम लोग ये जो सिक्सटी थाउजेंड जो हमारे पास आर्टिकल्स है इनकी प्राइसिंग कैसे निकालेंगे, तो हमको क्या करना पड़ेगा, ये सिक्सटी थाउजेंड आर्टिकल को क्या करना पड़ेगा, पहले दर्जन में कन्वर्ट करना पड़ेगा कि मतलब ये कितने दर्जन ऑफ आर्टिकल है। सिक्सटी थाउजेंड तो एक पूरा टोटल आ गया, टोटल फिगर आ गया, बट हमको दर्जन में पता करना है। तो हम लोग क्या बोलेंगे, टोटल आर्टिकल इन दर्जन। ये तो देखो ये टोटल आर्टिकल है, ठीक है, लेकिन हम लोग क्या बोलेंगे, टोटल आर्टिकल्स इन दर्जन, इन दर्जन, दर्जन में अगर हम लोग बोले तो कितना होगा, तो दर्जन में अगर आपको इसको कन्वर्ट करना है, सिक्सटी थाउजेंड आर्टिकल को अगर दर्जन में कन्वर्ट करना है तो उसको डिवाइड बाय ट्वेल्व कर दो, क्योंकि एक दर्जन में बारह होते हैं, ठीक है। तो हम लोग ट्वेल्व वन ज़ा ट्वेल्व, फिर यहाँ पे आ जाएगा ये कितना होगा, ट्वेल्व फाइव ज़ा ना, हाँ ट्वेल्व फाइव ज़ा सिक्सटी, और यहाँ पे आ गया ये तीन जीरो, ठीक है। तो मतलब कि ओ हो हो सिक्सटी थाउजेंड आर्टिकल का मतलब होता है पांच हजार दर्जन, इसका मतलब पांच हजार दर्जन आर्टिकल है, ठीक है। उसमें से एक दर्जन का प्राइस अगर दो सौ रुपए है तो पांच हजार आर्टिकल का प्राइस कितना होगा, इंटू टू हंड्रेड कर दो, है ना। तो क्या हो जाएगा यहाँ पे एक दो तीन चार पांच, पांच जीरो लग गए, और फाइव टू जा कितना हो जाएगा टेन, यानी कि टेन लाख रुपीज। देखो ten lakh rupees is the property value, मतलब वो सिक्सटी थाउजेंड आर्टिकल का जो प्राइस है वो है टेन लाख रुपीज। समझा? ये बहुत ही बारीकी से करना, फिर बोलना मत मिस आपने बताया नहीं बताया नहीं। देखो मैं तो बता रही हूँ, सब कुछ बता रही हूँ यार। यहाँ पे देखो ध्यान से देखना, हम लोग क्या बोलेंगे, टोटल आर्टिकल, फिर से बता रही हूँ कोई बात नहीं, सुनो। यहाँ पे टोटल आर्टिकल कितने हमारे पास, सिक्सटी थाउजेंड है, ठीक है। तो प्राइस जो दिया है ना वो दर्जन में दिया है। क्या बोला है कि price of article, price of article जो है वो है ना, वो क्या है, रुपीज टू हंड्रेड है, लेकिन पर दर्जन, मतलब पर दर्जन मतलब बारह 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 पीस के हिसाब से बोला है। तो बारह आर्टिकल का प्राइस यानी कि पर दर्जन का प्राइस कितना है, दो सौ रुपए। तो हमने क्या बोला, अरे भाई ये जो टोटल आर्टिकल हमारे पास है हम इसको दर्जन में कन्वर्ट करेंगे। तो अभी हम लोग क्या लिखेंगे, अभी हम लोग लिखेंगे total articles, total articles in दर्जन। ओके, मैं यहाँ पे ब्रैकेट में लिखती हूँ कि दर्जन के हिसाब से अगर देखा जाए तो मतलब क्या, तो इसलिए हमने क्या किया, वो जो साठ हजार आर्टिकल्स थे उसको डिवाइड बाय ट्वेल्व कर दिया। तो यहाँ पे ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व फाइव जा सिक्सटीन और ये तीन जीरो, यानी कि टोटल आर्टिकल जो है वो है हमारे पास पांच हजार दर्जन, ठीक है। तो देयरफॉर अभी हम लोग क्या बोलेंगे, प्रॉपर्टी वैल्यू, यही है प्रॉपर्टी वैल्यू। तो प्रॉपर्टी वैल्यू ऑफ आर्टिकल यानी कि जो हमारे पूरे पांच हजार दर्जन आर्टिकल है उनकी प्रॉपर्टी वैल्यू ऑफ आर्टिकल्स कितना हो गया, पर दर्जन का प्राइस है दो सौ रुपए, तो पांच हजार दर्जन का प्राइस कितना हो गया, पांच हजार इंटू दो सौ कर दो, तो हमको कितना मिल गया था, ये दस लाख रुपए मिल गया था, ठीक है। तो दस लाख रुपए, तो ये हो गया property value. Very good, property value मिल गया। पॉलिसी वैल्यू ऑलरेडी हमारे पास है दो लाख कितना, दो लाख चालीस हजार, देख लो ये देखो ये देखो, ये तो हमको पहले से दिया हुआ है, ठीक है। तो फिर अभी मैं थोड़ा सा इधर आती हूँ, इधर लिख देती हूँ। तो हमारे पास now policy value जो है, पॉलिसी कितने का निकाला, पॉलिसी वैल्यू ऑफ आर्टिकल, ये भी अच्छा है, policy value of the articles जो है that is equal to rupees two lakh forty thousand. अब आते हैं लॉस। लॉस भी बड़ा इंटरेस्टिंग है। तो देखो यहां से लगा के यहां तक दो टाइप के लॉस दिए हुए हैं, तो दोनों टाइप के लॉस को समझना होगा, ठीक है। तो हम लोग लिखेंगे यहाँ पे क्या बोला, if twenty percent of the article were burnt, मतलब कि यानी कि बीस परसेंट आर्टिकल्स तो कंप्लीटली जल के राख हो गए, इसका मतलब एक लॉस आता है, पहला लॉस ये हमारा होगा लॉस वन, नहीं लॉस की स्पेलिंग, ये हमारा पहला लॉस है। तो लॉस क्या है कि twenty percent of the article were completely burn. तो मतलब देखो हमारा जो टोटल आर्टिकल का जो प्राइस है वो क्या था, दस लाख था, ठीक है। तो twenty percent of ten lakh, twenty percent of ten lakh के आर्टिकल्स तो कंप्लीटली जल के राख हो गए। तो हम निकालेंगे कि twenty percent of ten lakh कितना होता है, ठीक है। Twenty percent of ten lakh कितना होता है, तो twenty percent of ten lakh जो है वो कितना होता है वो देखेंगे, क्योंकि उतने प्राइस के आर्टिकल कंप्लीटली जल के राख हो गए हैं। तो ये दो जीरो ये दो जीरो गया, फिर यहाँ पे क्या बचेगा, एक दो तीन चार पांच, तो एक दो तीन चार पांच, और यहाँ पे टू वन जा टू, मतलब टू लाख, मतलब टू लाख के आर्टिकल रुपीज में बता रही हूँ, हाँ रुपीज में, तो दो लाख के आर्टिकल क्या हो गए, दे वर बर्न्ट। तो two lakh rupees two lakh articles, rupees two lakh articles were burnt, ठीक है। ये हो गया एक लॉस, ये पहला लॉस है। अभी now again अभी और एक लॉस है, और आगे क्या बोला है, now seven thousand two hundred of the remaining article, मतलब अभी जो बचे आर्टिकल है, ओके, साठ हजार में से अभी कितने आर्टिकल्स बचे हैं, seven thousand two hundred articles जो थे, जो भी seven thousand two hundred articles जो है वो क्या हो गया, were damage to the extent of eighty percent of their value, मतलब सेवन थाउजेंड टू हंड्रेड के seven thousand two hundred articles जो है उन्होंने अपनी वैल्यू को क्या कर दिया है, डैमेज कर दिया है। कितने परसेंट से, एटी परसेंट से। तो मतलब कि इनकी जो कीमत है वो एटी परसेंट से क्या हो गई है, गिर गई है, ठीक है। तो अभी अभी हम क्या करेंगे, अभी हम क्या करेंगे, अभी ये देखो ये बड़ा ये बड़ा इंटरेस्टिंग है, अगर आप लोग इसको समझना, अगर अभी अभी इसको नहीं समझ पाए तो फिर आप गए। तो अभी हम लोग ऐसे लिखेंगे, नाउ हम यहाँ पे क्या करेंगे कि seven thousand two hundred articles remaining articles, इसका बड़ा इंटरेस्टिंग है, ये वाला लॉस है ना बहुत इंपॉर्टेंट है। Seven thousand two hundred remaining articles articles were damage, मतलब वो डैमेज हो गए। कितने डैमेज हो गए, were damage to the extent of to the extent of eighty percent of their value, अस्सी परसेंट से उनकी वैल्यू गिर गई है, ठीक है। तो अभी देखो, मतलब कि हमको तो रुपीस में बताना है, ये क्या है seven thousand two hundred remaining article. अरे रुपीस में बताओ ना कि कितने का नुकसान हो गया, क्या नुकसान है। देखो एक नुकसान तो सामने से समझ में आ रहा है, हाँ दो लाख का नुकसान हुआ है, दो लाख के आर्टिकल कंप्लीटली चल के राख हो गए। भाई ये क्या है भाई, seven thousand two hundred seven thousand two hundred remaining articles were damage to the extent of eighty percent of their value. अभी इसको करे क्या, इसको लिखे कैसे, समझ में नहीं आ रहा है। तो देखो मैं अभी आपको फिर से जो इधर किया था ना वही करना पड़ेगा। अभी पहले हम लोग बोलेंगे कि ये जो हमारे सेवन थाउजेंड टू हंड्रेड जो आर्टिकल्स है इनका हम लोग रियल वाला कीमत निकालेंगे। मतलब कि अगर हम लोग बोले तो ये इसका मतलब seven thousand two hundred articles को हम लोग पहले दर्जन में कन्वर्ट करेंगे। तो seven thousand two hundred article मतलब कितना दर्जन, दर्जन में बताओ, दर्जन में, क्योंकि यहाँ पे भाव हमारे पास दर्जन के हिसाब से है। तो यानी कि इसको हम लोग डिवाइड बाय ट्वेल्व करेंगे ताकि हमको ये दर्जन में पता चले। तो पहले दर्जन में कन्वर्ट करते हैं, तो ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व सिक्स जा, और यहाँ पे हो गया ये दो जीरो, यानी कि छह सौ दर्जन के जो आर्टिकल है उनकी वो वो क्या हो गए, वो डैमेज हो गए to the extent of eighty percent. अब अगर हम लोग देखा जाए तो जो ये वैल्यू थी, जो ये वैल्यू थी, value of six hundred dozen article जो है, value of six hundred दर्जन आर्टिकल जो है, अगर देखते तो वो क्या होता, देखो पर दर्जन का भाव कितना चल रहा है दो सौ, तो यानी कि सिक्स हंड्रेड दर्जन का भाव कितना चलता है, that is six hundred into two hundred, तो यानी कि यहाँ पे क्या हो जाता, सिक्स टू जा कितना हो जाएगा ट्वेल्व, और यहाँ पे कितने जीरो लग जाएंगे, एक दो तीन चार। इसका मतलब कि इनकी जो वैल्यू है, वैल्यू जो है यानी कि ये जो सात हजार दो सौ आर्टिकल जो है इनकी जो वैल्यू है वो है one lakh twenty thousand. Okay, इनकी वैल्यू ये थी, बट क्योंकि आग लगने के वजह से इनमें कुछ क्या हुआ, इनकी जो वैल्यू है वो अस्सी परसेंट से डैमेज हो गई है। तो देयरफॉर अभी हम लोग इनकी डैमेज वैल्यू निकालेंगे। तो डैमेज वैल्यू जो है, डैमेज वैल्यू ऑफ आर्टिकल, तो डैमेज वैल्यू ऑफ आर्टिकल क्या हो जाएगा, तो eighty percent of eighty percent of eighty percent of one lakh twenty thousand, देखते हैं कितना आता है, वही है उनकी वैल्यू, वही उनकी वैल्यू हो चुकी है अभी, क्योंकि अस्सी परसेंट से उनकी वैल्यू डैमेज हो गई है। अभी हम क्या करें, ये ये वैल्यू तो क्या है, जब वो एकदम ही अच्छे होते, अच्छा होता, उन आग नहीं लगती, तो इनकी वैल्यू ये है एक लाख बीस हजार, बट क्योंकि फायर लगने की वजह से उनकी वैल्यू अस्सी परसेंट से डैमेज हो गई है, तो हम निकाल रहे हैं eighty percent of one lakh twenty thousand, कितना होता है, एक दो एक दो, तो यहाँ पे कितना बचा है, यहाँ पे ये तीन जीरो एक दो तीन जीरो एंड ट्वेल्व एट जा कितना हो गया नाइन्टी सिक्स, ठीक है नाइन्टी सिक्स, तो यानी कि अभी उनकी वैल्यू हो गई है नाइन्टी सिक्स थाउजेंड। बस एक लाख बीस हजार थी इनकी वैल्यू, बट डैमेज हो गई है, तो यानी कि अब हो गई है उनकी वैल्यू नाइन्टी सिक्स थाउजेंड। तो यहाँ पे अभी आपको दो लॉस समझ में आ गए होंगे। एक लॉस तो हमारा बहुत ही अच्छा था, बस दूसरे लॉस में हम लोग को थोड़ा मेहनत करना पड़ा, तो वो ध्यान रखना, नहीं तो आप लोग थोड़ा सा इसमें फंस जाओगे, ठीक है, ओके। और थोड़ा सा आप लोग ध्यान से थोड़ा सा यहाँ पे देखना, ओके। अभी यहाँ पे एक मिनट, यहाँ पे मैं थोड़ा सा बाई, ये देखो ऐसा हो गया ना कि ये देखो पहले ये निकाला, पहले हमने ये ये, ये पूरा जो ऑरेंज वाला है वो प्रॉपर्टी वैल्यू के लिए था, पॉलिसी वैल्यू बहुत अच्छा था पहले से दे दिया था। लॉस यहाँ पे ये लॉस वन है, ये लॉस वन है और ये हमारा लॉस टू है, ठीक है, सेकेंड लॉस है। फर्स्ट लॉस में हमको बोला था कि twenty percent of the article were burn, तो मतलब दस लाख की पूरी प्रॉपर्टी है, इसका ट्वेंटी परसेंट निकाला तो वो आया टू लाख, तो ये तो कंप्लीटली जल के राख हो गए। उसके बाद बोला सात हजार दो सात हजार दो सौ आर्टिकल जो है वो क्या हो गए, वो डैमेज हो गए एटी परसेंट से, ठीक है। तो हमने पहले तो सात हजार दो सौ सात हजार दो सौ जो आर्टिकल है उनकी वैल्यू निकाली हमने कि क्या है उनकी वैल्यू। तो सात हजार दो सौ को जैसे इधर कैसे किया था, सिक्सटी थाउजेंड को हमने पहले दर्जन में कन्वर्ट किया था, फिर दर्जन में कन्वर्ट करके उसकी वैल्यू निकाली थी, तो वही किया। सात हजार दो सौ आर्टिकल का मतलब होता है छह सौ दर्जन, तो छह सौ दर्जन का प्राइस जो देखा वो आया एक लाख बीस हजार। और हमने देखा कि अच्छा एक लाख बीस हजार तो तब होता ना जब आग नहीं लगती, तो अभी कितना हो गया, तो अभी तो डैमेज हो गया है, तो कितना डैमेज हुआ एटी परसेंट से, तो eighty percent of one lakh twenty thousand निकाला तो ये आया, तो ये दूसरा लॉस हो गया। अब आते हैं फाइनली now now अभी आते हैं टोटल लॉस, ये हमारा टोटल लॉस होगा। तो टोटल लॉस क्या हो जाएगा, ऊपर जो दो लाख का लॉस हुआ वो and plus ninety six thousand, ठीक है, यानी कि two lakh ninety six thousand rupees का टोटल लॉस है। तो डन हो गया। अभी इतना समझ में आया। अभी हम लोग क्लेम करेंगे, तो अभी क्लेम का फॉर्मूला क्या होता है बताओ। क्लेम का फॉर्मूला होता है पॉलिसी वैल्यू अपॉन क्या हो जाएगा, प्रॉपर्टी वैल्यू इंटू क्या, बोलो बोलो बोलो, वेरी गुड, लॉस, ठीक है, इंटू लॉस। तो पॉलिसी वैल्यू कितना निकाला है, पॉलिसी वैल्यू कितना है हमारे पास दो लाख चालीस हजार, ठीक है, तो दो लाख चालीस हजार एंड प्रॉपर्टी वैल्यू कितना है दस लाख एंड लॉस कितना है two lakh ninety six thousand, ठीक है। तो यहाँ पे एक दो तीन, एक दो तीन, उसके बाद यहाँ पे एक दो तीन, एक दो तीन, बस हो गया। अभी इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर लो, आंसर आ जाएगा। यानी कि यहाँ पे किसको मल्टीप्लाई करना है, two hundred and ninety six into twenty four लिख रही हूँ, जीरो बाद में ऐड कर लेंगे, ठीक है, मतलब लगा देंगे। तो सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर या फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर, फोर नाइन ज़ा कितना होता है thirty six, thirty seven, thirty eight, फिर यहाँ पे फोर टू ज़ा एट, नाइन टेन इलेवन, ठीक है, फिर यहाँ पे फोर टू ज़ा एट नाइन, हाँ बरोबर, जीरो टू सिक्स ज़ा क्या होगा, टू सिक्स ज़ा हो जाएगा ट्वेल्व, टू नाइन ज़ा एटीन, एटीन नाइनटीन, एटीन नाइनटीन, फिर यहाँ पे टू टू ज़ा फोर प्लस वन फाइव, तो यहाँ पे ये क्या हो गया फोर, फिर zero one nine ten eleven, फिर यहाँ पे हो गया फाइव सिक्स सेवन सेवन, तो क्लेम कितना हो जाएगा seven one zero four zero rupees. Okay, zero लगा दिया मैंने, तो ये हमारा क्या है, क्लेम है। ओके, तो यानी कि हमारा क्लेम कितना हो सकता है, क्लेम हो सकता है seventy one thousand and forty rupees. Okay, seventy one thousand and forty rupees. I hope answer is right. Yes, obviously the answer is right. तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। तो इसको अच्छे से नोट डाउन करना क्योंकि ये क्वेश्चन है थोड़ा सा है, इसमें थोड़ी सी बात है, कुछ तो बात है, है ना।
चलो अब हम नेक्स्ट वन करें, चलो स्टार्ट करते हैं। ये भी थोड़ा अलग क्वेश्चन है तो ध्यान देना इसमें भी, ठीक है। तो देखो क्या दिया है हमको, बोला है एथ वन में क्या बोला है, the rate of premium, ध्यान से पढ़ना आप लोग भी पढ़ो। The rate of premium is two percent and other expenses are zero point seven five percent. A cargo worth rupees three lakh fifty thousand and hundred is to be insured so that all its value and the cost of insurance will be recovered in the event of total loss. अब देखो यहाँ पे क्या बोला है कि एक कार्गो है, कार्गो मतलब समझ में आ गया होगा, कार्गो मतलब कुछ बल्क में, एक बहुत ही भारी बल्क में सामान है, कुछ सामान कुछ भी हो सकता है, अभी पता नहीं क्या है, पर एक कार्गो है, इसका वर्थ दिया हुआ है, इसका वर्थ कितना है, three lakh fifty thousand and hundred rupees, ठीक है, मतलब ये प्रॉपर्टी वैल्यू है बेसिकली। तो अभी यहाँ पे क्या बोला है कि ये इसकी प्रॉपर्टी वैल्यू है। अब हमको क्या बोला है कि जो रेट ऑफ प्रीमियम है, मतलब कि इस कार्गो का इंश्योरेंस निकालना है, ठीक है, और वो सब आ, मतलब कि पूरा मतलब कि पूरा जांच पड़ताल करके जो हमारे कार्गो के ओनर है वो पूरा उन्होंने पूरा स्टडी किया कि हाँ इस कार्गो का इंश्योरेंस वगैरह निकला जा सकता है, और उनको समझ में आया कि अच्छा रेट ऑफ प्रीमियम जो है, रेट ऑफ प्रीमियम जो है वो कितना है, कितना देना पड़ेगा, रेट ऑफ प्रीमियम जो है वो देना पड़ेगा टू परसेंट। और उनका अदर कुछ खर्चा हुआ, अभी अदर खर्चा क्या हो सकता है, जाने आने का भाड़ा लगा होगा, ऑफिस में गए होगे, इंश्योरेंस कंपनी के ऑफिस में गए होगे, वहाँ पे आने जाने का भाड़ा लगा होगा, जो अदर एक्सपेंसेस है, पेपर वर्क वगैरह जो है, उनका अदर एक्सपेंसेस जो है वो उनको पता चला कि वो होने वाला है मेरा zero point seven five percent, ठीक है। देखो इंश्योरेंस निकाला नहीं है उन लोग ने, वो निकालना चाहते हैं। देखो ध्यान से सुनना, ये क्वेश्चन बहुत अलग है। यहाँ पे पहली बार इस क्वेश्चन में ऐसा होगा कि पॉलिसी वैल्यू ज्यादा मिलेगा प्रॉपर्टी वैल्यू से। हाँ ध्यान देना, एक कार्गो है, इसकी कीमत क्या है, इसकी कीमत है three lakh fifty thousand and hundred rupees, okay. अभी इस कार्गो का इंश्योरेंस निकालना है, बट और यहाँ पे इंश्योरेंस निकालने के लिए सब कुछ मतलब कि ऑलरेडी पूरी स्टडी रिसर्च कर लिया है, और उसमें पता चला है कि रेट ऑफ प्रीमियम जो पे करना पड़ेगा वो कितना पे करना पड़ेगा, zero point two percent of the policy value, ठीक है। और अदर एक्सपेंसेस जो अदर अदर खर्चे, जो पेपर वेपर के जो खर्चे हो गए, जाने आने का भाड़ा वाड़ा जो होगा उसका अदर खर्चा ये हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे अगर अभी क्या बोला कि अगर ये जो कार्गो है, अगर इसका मुझे इंश्योरेंस निकालना है, अगर इसका इंश्योरेंस निकालना है, आ, इसका इंश्योरेंस निकालना है, ठीक है। अब इसका इंश्योरेंस जो निकालना है वो कुछ ऐसा निकालना है कि अगर मान लो कि लॉस हुआ, अगर लॉस हुआ तो ये जो कार्गो की जो कीमत है ना, ये जो कार्गो की जो कीमत है, कार्गो का जो वर्थ है ना, वो क्या हो जाना चाहिए, रिकवर होना चाहिए, प्लस जो अदर जो अदर एक्सपेंसेस है वो भी रिकवर होने चाहिए।
सिर्फ कार्गो का वर्थ रिकवर नहीं होना चाहिए, अदर खर्चे जो है, जो दूसरे खर्चे हैं वो भी रिकवर होने चाहिए in the event of the loss. Other खर्चे मतलब क्या, प्रीमियम जा रहा है उनके जेब से, वो भी एक टाइप का खर्चा हुआ, तो ये भी रिकवर होना चाहिए। और जो अदर एक्सपेंसेस, जो अदर खर्चे होंगे वो भी रिकवर होना चाहिए। मतलब ये तीनों रिकवर होना चाहिए। तो मतलब कि इस कार्गो की कितनी, मतलब इस कार्गो का कितना इंश्योरेंस निकालना चाहिए, मतलब क्या पॉलिसी वैल्यू निकालना चाहिए। देखो पॉलिसी वैल्यू क्या होना चाहिए इस कार्गो का, क्योंकि अगर पॉलिसी वैल्यू अगर होगा three lakh fifty thousand and hundred rupees और मान लो लॉस हुआ तो ये कार्गो का जो वर्थ है वो तो रिकवर हो जाएगा, वो तो मिल जाएगा, लेकिन यहाँ पे सिर्फ उतना ही रिकवर नहीं करना है, जो अदर खर्चा हुआ है इंश्योरेंस निकालते टाइम। जैसे क्या अदर खर्चा क्या होता है, रेट ऑफ प्रीमियम, प्रीमियम जा रहा है भाई, प्रीमियम जाएगा जेब से, वो भी रिकवर होना चाहिए अगर लॉस हुआ तो। जितना मैं प्रीमियम पे कर रहा हूँ वो भी मुझे रिटर्न आ जाना चाहिए, और जो अदर खर्चे हो रहे हैं मेरे zero point seven five percent के, वो भी मेरे को रिटर्न आना चाहिए। तो मेरे को कितनी पॉलिसी करानी चाहिए इस कार्गो की, यानी कि what will be the policy value. अब पॉलिसी वैल्यू तो ऑब्वियसली उसको ज्यादा कराना पड़ेगा, तीन लाख पचास हजार, तीन लाख पचास हजार और सौ रुपए से तो काम नहीं चलेगा, उससे ज्यादा की ही आपको पॉलिसी निकालनी पड़ेगी अगर आपको बाकी के खर्चे भी रिकवर करने हैं तो। इसलिए यहाँ पे पढ़ो, क्वेश्चन पढ़ो क्या दिया है, a cargo worth rupees three lakh fifty thousand and hundred is to be insured, उसका इंश्योरेंस निकालना है, so that all its value, मतलब उसकी value and the cost of insurance, यानी कि जो इंश्योरेंस में कॉस्ट लगा, will be recovered in the event of the loss. मतलब अगर लॉस हुआ तो वो कार्गो की जो वैल्यू है और जो कॉस्ट ऑफ इंश्योरेंस है वो सब रिकवर हो जाना चाहिए अगर लॉस हुआ तो। तो अभी हम लोग इस क्वेश्चन को कुछ अलग वे में करेंगे। हम लोग है ना यहाँ पे कुछ, आप लोग को पता है हम लोग है ना जब ऐसा कुछ क्वेश्चन होता है ना तो हम लोग हंड्रेड रुपीज करके कुछ लेंगे, ठीक है। तो देखो मैं पहले यहाँ पे रेट ऑफ प्रीमियम दिया टू परसेंट, अदर एक्सपेंसेस वगैरह वो सब, property value of the car, ये सब मैंने लिख दिया है। अब है ना हम लोग यहाँ पे कुछ क्वेश्चन को अलग करते हैं। क्वेश्चन समझ में आ गया ना, चलो अभी देखो यहाँ पे समझना, हम लोग लेट ले लेते हैं कि लेट आ, एक मान लो कि ये तो कार्गो उस आ, मतलब मेरा कार्गो मेरा कार्गो अलग है, ठीक है। मतलब मान लो कि ये मेरा कार्गो है, कार्गो मतलब बल्क में कुछ सामान है, ठीक है। और मैंने अपने इस कार्गो की कीमत, मतलब इस कार्गो की जो पॉलिसी वैल्यू है, मतलब इस कार्गो की जो पॉलिसी वैल्यू है वो मैं ले रही हूँ हंड्रेड। देखो पॉलिसी वैल्यू, हाँ प्रॉपर्टी वैल्यू नहीं, ध्यान से सुनना। मैंने इस कार्गो की पॉलिसी निकाली है, कितने की निकाली है, हंड्रेड रुपीज की। और इसमें मेरा क्या क्या इंक्लूडेड है, इसमें सेम वही इंक्लूडेड है जो इसका इंक्लूडेड है, क्या कि इसका वर्थ, इसका जो वर्थ है, कार्गो का जो वर्थ है, और बाकी के जो मेरे अदर खर्चे हैं इंश्योरेंस के, वो सब मेरे रिकवर हो जाएंगे इस हंड्रेड रुपीज की पॉलिसी में, ठीक है। हंड्रेड रुपीज क्यों लिया जाता है, क्योंकि ये अच्छा रहता है कंपैरिजन के लिए। तो मान लेते हैं कि लेट, हम लोग लेट लेते हैं, let the let the policy value policy value of cargo, मतलब मेरे पास एक कार्गो है ये और मैंने इसका पॉलिसी निकाला, let the policy value of the cargo be rupees hundred, okay. And यहाँ पे क्या क्या इंक्लूड है, एंड uh, यहाँ पे इंक्लूडेड है, क्या इंक्लूडेड है, the policy value of the cargo is rupees hundred and it includes and it includes क्या इंक्लूड है इसमें, ये हंड्रेड रुपीज में क्या इंक्लूड है, it includes जो हमारा वर्थ है, वर्थ ऑफ कार्गो, कार्गो का जो वर्थ है एंड एंड जो हमारा क्या है कॉस्ट ऑफ इंश्योरेंस है, जो भी बाकी के इंश्योरेंस के खर्चे होंगे वो सब इसके अंदर इंक्लूडेड है। वर्थ ऑफ कार्गो, कार्गो का वर्थ और cost of insurance. Cost of insurance मतलब कॉस्ट ऑफ इंश्योरेंस मतलब क्या, बाकी के खर्चे क्या होते हैं, बाकी के खर्चे होते हैं एक प्रीमियम, जो प्रीमियम है टू परसेंट का, मतलब इसका जो रेट है ना वही ले रहे हैं, जो प्रीमियम जो है टू परसेंट का जो पे करना है मुझे, एंड प्लस जो मेरे अदर एक्सपेंसेस है, अदर एक्सपेंसेस जो है, अदर एक्सपेंसेस कितने हैं, that is zero point seven five percent के, वो सब मैंने इसके अंदर इंक्लूड करके मैंने इस कार्गो की जो पॉलिसी है वो हंड्रेड रुपीज की ली है, ठीक है। तो अभी मुझे देयरफॉर क्या फाइंड करना है, देयरफॉर मुझे अभी फाइंड करना है व्हाट, मतलब कि अगर मैंने इसकी पॉलिसी हंड्रेड रुपीज की ली है, इसका मतलब कि मुझे ये पता करना है कि भाई ये जो मेरा कार्गो है इसकी प्रॉपर्टी वैल्यू क्या है। प्रॉपर्टी वैल्यू तो डेफिनेटली इसकी क्या होगी, हंड्रेड रुपीज से कम होगी। क्यों? क्योंकि इस हंड्रेड रुपीज में तो मेरा प्रीमियम का भी कॉस्ट आया है और अदर एक्सपेंसेस का भी कॉस्ट आया है। तो मुझे पता करना है कि भाई what is the property value of my cargo, what is the property value of cargo, cargo की प्रॉपर्टी वैल्यू क्या होगी। तो वो देखो कैसे निकालते हैं, ध्यान से सुनना कि ये जो टोटल हंड्रेड रुपीज है, ये जो हंड्रेड रुपीज है उसमें माइनस क्या होगा, माइनस होगा एक तो क्या माइनस होगा, जो हमारा प्रीमियम है, प्रीमियम कितना पे कर रही हूं मैं, premium two percent, two percent मतलब कितना, हंड्रेड रुपीज का हंड्रेड प्रीमियम कैसे कैलकुलेट करते हो, प्रीमियम कैलकुलेट करते हैं हम लोग पॉलिसी वैल्यू के ऊपर, बरोबर। तो पॉलिसी वैल्यू अगर हंड्रेड रुपीज है तो प्रीमियम मैं कितना पे कर रही हूँ, दो रुपए, तो वो माइनस करूंगी मैं, ठीक है, वो मैंने माइनस कर दिया, आ, एक मिनट, माइनस, तो प्रीमियम दो रुपए का मैं माइनस कर दूंगी, और जो मेरा अदर खर्चा हुआ, अदर खर्चा जो हुआ मेरा इंश्योरेंस लेते टाइम वो zero point seven five percent है, तो zero point seven five percent of hundred rupees अगर मैं निकालूंगी तो वो क्या हो जाएगा, that is equal to zero point seven five rupees, ठीक है। तो यानी कि ये देखो इन दोनों का जो एडिशन होगा, इन दोनों का जो एडिशन होगा मतलब प्रीमियम का खर्चा मेरा दो रुपया हुआ प्लस अदर खर्चा जो मेरा हुआ वो हुआ zero point seven five rupees. तो ये जो दो, दोनों खर्चे हैं ये मेरे एक्स्ट्रा खर्चे हैं, ये मेरे कार्गो के खर्चे नहीं है, ये मेरे अलग से इंश्योरेंस के खर्चे हैं, वो कितने आए, two point seven five rupees. तो मैं क्या करूंगी, ये हंड्रेड रुपीज में उसको क्या कर दूंगी, माइनस कर दूंगी, ठीक है। तो मैं ऐसे लिखती हूँ, नहीं तो आपको भारी लगेगा ये। तो मैं क्या करूंगी, प्रॉपर्टी वैल्यू ऑफ कार्गो क्या होगा कि जो मेरा हंड्रेड रुपीज है उसमें माइनस हम क्या करेंगे, two point seven five rupees को माइनस कर देंगे। तो हमको आंसर कितना आ रहा है, that is hundred, hundred में से हम कितना माइनस कर रहे हैं, टू पॉइंट सेवन फाइव। देखो कैसे लिख रही हूं मैं, हंड्रेड के आगे मैंने दो जीरो लगा दिए हैं, क्यों? क्योंकि यहाँ पे हमेशा याद रखना पॉइंट के नीचे पॉइंट होना चाहिए। तो यहाँ पे ये टेन हो गया, फिर ये नाइन हो गया, ये भी नाइन हो गया, ये भी नाइन हो गया और ये जीरो हो गया। तो टेन में से फाइव गया तो फाइव, फिर नाइन में से सेवन गया तो टू, फिर पॉइंट के नीचे पॉइंट, यहाँ पे आ जाएगा ये नाइन में से टू गया तो सेवन, और फिर यहाँ पे ये नाइन, तो नाइन्टी सेवन यानी कि rupees ninety seven point two five जो है ये है मेरे कार्गो की खाली कीमत। देखो ध्यान से सुनना, इसमें बहुत कुछ इंटरेस्टिंग है, ये क्वेश्चन बहुत इंटरेस्टिंग है। तो यानी कि जो मेरा ये कार्गो था ना, इसकी एक्चुअली में कीमत जो थी वो क्या थी, ninety seven point two five rupees, ठीक है। तो अगर मुझे मेरे कार्गो को लॉस से सिर्फ बचाना होता तो मैं पॉलिसी सिर्फ इतना ही निकालती, कितना, ninety seven point two five rupees. लेकिन नहीं, मेरे अंग में चर्बी है, मुझे मेरा जो अदर कॉस्ट ऑफ इंश्योरेंस है उसको भी रिकवर करना है, लॉस के टाइम पे मेरा वो भी रिकवर होना चाहिए। इसलिए यहाँ पे पॉलिसी वैल्यू मेरा हंड्रेड क्यों बना, क्योंकि देखो ninety seven point two five तो मेरे कार्गो का कीमत है, प्लस इसमें मैं दो रुपया जो है वो मैंने प्रीमियम पे किया, प्लस मेरा बाकी का जो खर्चा हुआ वो हुआ zero point seven five, okay zero point seven five rupees. तो इन सबको मैंने ऐड किया तो मेरे दिमाग में आया अरे ये तो मेरा हंड्रेड रुपीज बना रहा है, इसलिए मैंने पॉलिसी निकाली हंड्रेड रुपीज की, ठीक है। यानी कि यहाँ पे अगर आप देखोगे तो प्रॉपर्टी वैल्यू इस बार कम है पॉलिसी वैल्यू से, तो यहाँ पे पॉलिसी वैल्यू ज्यादा है और प्रॉपर्टी वैल्यू कम है, ओके। तो यहाँ पे मैंने पॉलिसी वैल्यू हंड्रेड रुपीज निकाली क्योंकि अगर कभी लॉस हुआ तो मेरा जो कार्गो का जो कीमत है, कार्गो का जो वर्थ है वो तो मेरा रिकवर होगा ही, प्लस मैंने जो प्रीमियम और बाकी खर्चा किया है वो भी मेरा रिकवर हो जाएगा। तो इतना क्लियर हुआ पहले, हाँ। तो अभी आपको यही जो टेक्निक है, ये आप बोलोगे मिस ये तो हमारे कुछ क्वेश्चन से लेना देना ही नहीं है इसका, अरे बहुत लेना देना है। देखो अब इसको समझना, now we will compare the two different scenario. एक सिनेरियो ये मेरा वाला है हंड्रेड रुपीज वाला, और ये जो क्वेश्चन वाला सिनेरियो है वो अलग है, उन दोनों को अभी हम कंपेयर करेंगे। देखो तो ध्यान से देखना, अगर मान लो कि अगर मेरे कार्गो की कीमत कितनी थी, प्रॉपर्टी वैल्यू जो थी मेरे कार्गो की वो क्या है ninety seven point two five, ठीक है, ninety seven point two five rupees थी मेरे कार्गो की कीमत इतनी थी। तो मैंने पॉलिसी कितनी निकाली, मैंने पॉलिसी निकाली कितनी, रुपीज हंड्रेड की पॉलिसी निकाली है ना। उसमें मेरा रिकवर है, क्या रिकवर है, उसमें मेरा टू रुपीज का जो मतलब टू परसेंट से प्रीमियम रिकवर हो रहा है और zero point zero point seven five percent से मेरा अदर एक्सपेंसेस रिकवर हो रहा है। तो मेरी जो प्रॉपर्टी, जो मेरी प्रॉपर्टी है, प्रॉपर्टी वैल्यू जो है मेरी कार्गो की अगर इतनी है तो मैं पॉलिसी कितना निकालूंगी, इतना निकालूंगी, ठीक है। तो अगर वो जो बंदा है, वो जो क्वेश्चन में जो बंदा है उसकी जो प्रॉपर्टी वैल्यू है, उसकी जो प्रॉपर्टी वैल्यू है वो कितनी दी है, देखो उस कार उसके कार्गो की प्रॉपर्टी वैल्यू कितनी दी है, that is three lakh fifty thousand and hundred rupees. तो उस बंदे की प्रॉपर्टी वैल्यू जो है वो कितनी है, three lakh fifty thousand and hundred rupees. तो वो कितनी पॉलिसी निकालेगा सच that कि उसका जो ये ये वाला जो है वो रिकवर होना चाहिए, प्लस जो प्रीमियम वगैरह है और अदर एक्सपेंसेस है वो भी रिकवर होना चाहिए। तो यही निकालना है ना। तो अगर मेरी प्रॉपर्टी वैल्यू इतनी है तो मैंने पॉलिसी निकाला हंड्रेड रुपीज का। अभी उसके केस में देखेंगे कि अगर उसकी प्रॉपर्टी इतनी की है तो वो कितना पॉलिसी निकालेगा, तो ये क्वेश्चन मार्क है। तो ये दो सिनेरियो को हम अब कंपेयर करके अब हम उसको सॉल्व करेंगे। तो इसी को अभी हम मैथमेटिकली लिखेंगे, मतलब इसी को हम लोग वर्बल फॉर्म में लिखेंगे। तो हम बोलेंगे कि इफ, अभी देखो if if इफ हम लोग क्या लिखेंगे, if value of, देखो if the value of cargo is is this, ये that is rupees ninety seven point two five, then then the policy value then the policy value then the policy value is rupees hundred. तो तब हमने पॉलिसी कितना निकाला, हंड्रेड रुपीज का निकाला। सो, तो अगर if if क्या if if अगर value of cargo if value of cargo is rupees, अगर वैल्यू ऑफ कार्गो कितना है, that is rupees three lakh fifty thousand and hundred rupees, then then the policy value should be how much, वही क्वेश्चन मार्क है, and the policy value is how much, तो that is question mark, तो that is question mark. तो उसको हम लोग एक्स ले लेते हैं, उसको हम लोग एक्स ले लेते हैं। तो अभी हम लोग उसको सॉल्व करेंगे, देयरफॉर हम लोग निकालेंगे पॉलिसी वैल्यू क्या हो जाएगा, therefore policy value of cargo जो है वो क्या हो जाएगा। आप ऐसे समझो कि ये दो रेशियो कंपेयर हो रहे हैं, ये दो रेशियो कंपेयर हो रहे हैं और ये दोनों रेशियो कंपेयर हो रहे हैं, और इसको क्रॉस मल्टीप्लाई से सॉल्व करो तो देखो एक्स ऊपर आ जाएगा और ये इधर आ जाएगा, ठीक है। देखो समझना आप प्लीज इसको समझना। तो पॉलिसी वैल्यू ऑफ कार्गो यानी कि जो एक्स लिया है हमने वो क्या होगा, पॉलिसी वैल्यू कितना होना चाहिए। तो यहाँ पे देखो ये नीचे है ना, तो भाई साहब इसको ऊपर करना पड़ेगा और इन दोनों को इधर लाना पड़ेगा। तो क्या हो जाएगा, cross multiply, basically cross multiply. तो that is equal to hundred into क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा three lakh fifty thousand and hundred rupees upon में क्या आएगा, ये आएगा that is ninety seven point two five, ठीक है। तो ये फॉर्मूला बनेगा, ये फॉर्मूला बनेगा। समझा कि नहीं समझा? Yes no in the comment section. Come on बच्चा party, you can do it. और नहीं समझ में आता है तो पीछे जाने का फिर से। देखो क्या किया, बोलो बोलो, कंपेयर कर रहे, ये दो सिनेरियो को हम कंपेयर कर रहे हैं, तो क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे, ये तो आप लोग को पता ही होगा कि ये उधर मल्टीप्लाई में चला जाएगा। तो हंड्रेड इंटू क्या हो जाएगा, हंड्रेड इंटू हो जाएगा three lakh fifty thousand and hundred is equal to, ये इधर आ जाएगा तो ये हो जाएगा ninety seven point two five into x. तो हमको एक्स निकालना है तो ये डिवाइड में आ गया, तो ये डिवाइड में लिख दिया, देखो यही बना है, ठीक है, ये सेम होगा। अभी इसको सॉल्व करो and you will get the answer. तो यहाँ पे सबसे पहले हम इसका पॉइंट हटाएंगे, यहाँ पे पॉइंट के बाद दो डिजिट है तो हम ये पॉइंट के बाद दो डिजिट है तो इंटू हंड्रेड और यहाँ पे इंटू हंड्रेड कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे ये क्या हो जाएगा, हंड्रेड इंटू हंड्रेड कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा टेन थाउजेंड, तो ये हो गया टेन थाउजेंड, ठीक है। और फिर इंटू यहाँ पे है ये हमारा three lakh fifty thousand and hundred upon में ये दो जीरो, इसका पॉइंट हटा देंगे तो ये बन जाएगा nine thousand seven hundred and twenty five. बस अभी इन दोनों को हम डिवाइड करते हैं, इन दोनों को देखते हैं, डिवाइड करते हैं और फिर लास्ट में जाके टेन थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। Unit ten hundred thousand ten thousand, हाँ बरोबर बोल रही हूँ। तो यहाँ पे देखो, तो यहाँ पे देखो थोड़ा सा यहाँ पे क्या लिखेंगे, three five zero one double zero और यहाँ पे है नाइन सेवन टू फाइव। अब मुझे एक बात बताओ कि इन दोनों को डिवाइड करने के लिए हम कौन सा नंबर ले, तो nine thousand seven hundred and two five जो है उसको किससे मल्टीप्लाई करेंगे, तो किससे मल्टीप्लाई करें हम लोग, थ्री से करते हैं। थ्री से क्यों करेंगे देखो, क्योंकि थ्री नाइन ज़ा कितना होगा, नाइन थ्री ज़ा कितना होता है ट्वेंटी सेवन, तो जो आंसर होगा ना वो ट्वेंटी सेवन में आएगा, ठीक है, ट्वेंटी सेवन समथिंग कुछ आएगा। लेकिन अगर हमने फोर लिया तो देखो फोर नाइन ज़ा कितना होता है, नाइन फोर ज़ा होता है थर्टी सिक्स, तो थर्टी सिक्स में आंसर आएगा कुछ। और यहाँ पे थर्टी फाइव ही है स्टार्टिंग का नंबर देखने का, तो मतलब थ्री ज़ा will be suitable. और एक बात ध्यान देना, यहाँ पे कितने हैं, चार डिजिट है ना, तो मतलब स्टार्टिंग में हमको यहाँ पे कितने डिजिट लेने हैं, एक दो तीन चार पाँच, पांच डिजिट लेने हैं, ठीक है, पांच डिजिट लेना है। तो nine thousand seven hundred and twenty five into क्या करेंगे हम लोग, थ्री ज़ा करेंगे, तो थ्री फाइव ज़ा हो गया फिफ्टीन, थ्री टू ज़ा six plus one seven, three seven ज़ा सेवन थ्री ज़ा जो भी है, सेवन थ्री ज़ा थ्री सेवन ज़ा होता है twenty one, and nine three ज़ा होता है twenty seven, twenty eight, twenty nine, twenty nine, तो ये आ गया। तो यानी कि थ्री ज़ा देखो कितना आया, two nine one seven five. अब माइनस करेंगे फटाक से, तो ये हो गया टेन, ये हो गया हमारा जीरो, ये हो गया नाइन, यहाँ पे वन आ जाएगा, यहाँ पे फोर और यहाँ पे ये हो जाएगा टू और ये वन। तो टेन सॉरी ये रहा, टेन में से फाइव गया तो फाइव, फिर यहाँ पे टेन में से सेवन गया तो थ्री, यहाँ पे नाइन में से वन गया तो एट, फोर्टीन में से नाइन गया four, five six seven eight nine, तो फाइव बचा, फाइव बचा, ठीक है, और ये जीरो। अभी नेक्स्ट नंबर, तो नाइन थाउजेंड, अच्छा एक मिनट, ये नीचे जीरो नहीं लिया, जीरो, तो nine thousand seven hundred and twenty five को अभी हम किससे मल्टीप्लाई करें, सिक्स सिक्स से देखेंगे, सिक्स नाइन ज़ा कितना होता है, सिक्स नाइन ज़ा फिफ्टी फोर, हाँ तो इसके करीब मिलेगा ये, देखते हैं। तो सिक्स फाइव ज़ा सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, थर्टीन फोर्टीन फिफ्टीन, ये फिफ्टीन हो गया, एंड सिक्स सेवन ज़ा फोर्टी टू, फोर्टी थ्री हो गया, ये फोर्टी थ्री हो गया। फिर यहाँ पे सिक्स नाइन ज़ा फिफ्टी फोर प्लस फोर कितना हो गया, फिफ्टी एट हो गया, ठीक है। ओहो क्या बात है, एकदम सही नंबर आ गया, यानी कि सिक्स ज़ा, ओहो नाइस, सिक्स ज़ा, तो ये सिक्स ज़ा कितना हो गया, फाइव थाउजेंड नहीं fifty eight thousand three hundred and fifty, मतलब कि जीरो, रिमाइंडर जीरो आ गया, मतलब थर्टी सिक्स आ गया। तो इन दोनों को हमने डिवाइड किया तो कितना आ गया, थर्टी सिक्स। तो ये दस हजार, ten thousand into thirty six करोगे, थर्टी सिक्स, हाँ थर्टी सिक्स, तो कितना हो जाएगा, that is equal to thirty six, और यहाँ पे कितने जीरो, एक दो तीन चार, मतलब तीन लाख साठ हजार की हमको पॉलिसी निकालनी पड़ेगी। और देखो जो कार्गो है उसका वर्थ कितना है, उसका वर्थ सिर्फ इतना ही है, कितना, that is thirty sorry three lakh fifty thousand and hundred rupees. Actually में कार्गो का वर्थ इतना ही है, ये प्रॉपर्टी वैल्यू है, लेकिन पॉलिसी कितनी निकल रही है, थ्री लाख सिक्सटी थाउजेंड की पॉलिसी निकल रही है। इनफैक्ट यहाँ पे देखोगे तो पॉलिसी वैल्यू इस बार ग्रेटर है किससे, प्रॉपर्टी वैल्यू से। क्यों? क्योंकि इसमें जो बाकी के खर्चे हैं इंश्योरेंस के वो भी कवर अप हुए हैं, जैसे प्रीमियम पे करना, एक अप, अपने ही जेब से पैसा जा रहा है प्रीमियम का, और और बाकी के जो अदर एक्सपेंसेस है जैसे कि पेपर वर्क वगैरह, जाने आने का रिक्शा भाड़ा, जो भी खर्चा है वगैरह, वो सब इस इस पॉलिसी वैल्यू में इंक्लूडेड रहेगा। तो अगर कुछ लॉस हुआ तो क्या क्या रिकवर हो जाएगा, जो कार्गो का वर्थ है वो तो रिकवर होगा ही, लेकिन बाकी के खर्चे भी रिकवर हो जाएंगे, ठीक है। I hope आपको समझ में आ गया होगा आज का लेक्चर। तो एक मिनट में आपको पूरा दिखा देती हूँ।
ये देख लो। और यहाँ पे एक्चुअली में मुझे लगता है कि आज तीन क्वेश्चन काफ़ी है, क्योंकि बहुत भारी भारी क्वेश्चंस हो गए आज के। मेरे को लगा था मैं करवा दूंगी पूरा, बट देखो मैंने पी पी टी वगैरह रेडी किया है, बट वो हुआ नहीं, तो उसके लिए माफ़ी चाहती हूँ, ठीक है। बट हाँ ठीक है, ये हमने कुछ तीन क्वेश्चंस किए, बट अच्छे क्वेश्चंस किए, मैंने अपनी पूरी जान लगा दी इसको समझाने के लिए। ओके, तो अभी आपको दो तीन चीज़ें करनी है। एक तो वीडियो को लाइक कर लो फटाफट, आगे टेंशन मत लो, मैं आपको रेगुलरली बेसिस पे वीडियोस देती रहूंगी, तो आप उसका टेंशन मत लेना। थंबनेल को एडिट करना पड़ेगा क्योंकि टेन तक क्वेश्चन तो हुए नहीं हमारे। चलो thank you so much and share share कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय एंड टेक केयर।